राम राम भाई लोगों, मैं थारा भाई जीतू और तुम सब देख रहे हो jeetu beats। भाई लोगों, mastering सारी समस्याओं का समाधान है। मतलब एक बार तुम्हारे गाने की अगर mastering हो जाएगी तो तुमने चाहे कितना भी बुरा गाना बनाया हो उसका सब कुछ ठीक हो जाएगा, एकदम प्रोफेशनल साउंड वो करने लग जाएगा। और अगर ऐसा भाई तुम भी सोचते हो तो बिल्कुल गलत सोचते हो, क्योंकि भाई ये चीज़ बड़ी, मैं भाई जिसको भी देखता हूँ मेरे को कमेंट आते हैं भाई mastering बता दो, भाई mastering कैसे होती है, भाई प्रोफेशनल साउंड नहीं आ रहा, mastering बता दो। भाई देखो, mastering जो है ना वो लास्ट स्टेप होती है म्यूज़िक प्रोडक्शन की। कोई भी गाना बनाते हो ना उसकी जो लास्ट स्टेप होगी वो होगी mastering. लेकिन अगर किसी को ये लगता है कि भाई mastering करने से मेरी सारी समस्याओं का समाधान हो जाएगा, mastering करने से मेरा गाना एकदम प्रोफेशनल साउंड करने लग जाएगा, मतलब मेरे गाने के प्रोफेशनल साउंड करने और नहीं करने के बीच में अगर कोई चीज़ आ रही है वो mastering है, अगर ऐसा तुमको लगता है तो भाई ये तुम्हारा वहम है। मैं एक रूल बताता हूँ, रूल, वो रूल है भाई फिफ्टी, एटी, नाइन्टी फाइव और हंड्रेड का रूल। बोला भाई ये क्या गणित बता दी, गणित नहीं समझ में आती हमारे को, हम वैसे गणित में कमज़ोर थे इसीलिए तो म्यूजिक प्रोडक्शन कर रहे हैं। <laughs> भाई ऐसी बात नहीं है, फिर बहुत सिंपल रूल है। देखो फिफ्टी, एटी, नाइन्टी फाइव और हंड्रेड का रूल। इसका मतलब ये है कि भाई देखो, तुमको जब भी तुम म्यूजिक प्रोडक्शन करते हो ना तो चार स्टेप में होता है वो। पहला तो होता है प्रोडक्शन की स्टेज। प्रोडक्शन की स्टेज मैं स्टेज बताता हूँ फिर समझाऊंगा इसमें क्या होता है, तुमको समझ में आएगा कि mastering का वहम कितना बड़ा ही है। सबसे पहले प्रोडक्शन की स्टेज होती है, उसके बाद में स्टेज होती है अपनी वॉल्यूम एडजस्टमेंट की, है ना, मिक्सिंग, वो भी वॉल्यूम वाले फेडर्स के साथ में मिक्सिंग। उसके बाद में होती है अपने इफेक्ट, जैसे कि ई क्यू, रिवर्ब, डिले, ये सब लगाना। और उसके बाद में होती है mastering. तो ये चार स्टेज हो गई। सबसे पहले प्रोडक्शन, दूसरा वॉल्यूम फेडर से हम वॉल्यूम एडजस्ट करते हैं अलग अलग चीज़ों की, तीसरी चीज़ में ई क्यू, डिले, ये सारे इफेक्ट इफेक्ट हम लगाते हैं, जो भी, अ, वी एस टी प्लगइन लगाते हैं, ई क्यू एडजस्टमेंट करते हैं, कंप्रेसर करते हैं, जो भी कंप्रेशन लगाते हैं, जो भी करते हैं, वो हो गई तीसरी स्टेज। चौथी स्टेज होगी mastering. अब देखो सबसे पहले प्रोडक्शन की स्टेज में क्या करना रहता है, जब भी कोई आइडिया दिमाग में आया ना गाने का कि भाई हाँ ये मेरे को गाना बनाना है, मुझे ऐसा कुछ मेलोडी बनानी है, मेरे को ऐसा कुछ आइडिया आ रहा है, तो उस आइडिया का सबसे पहले मेरे भाइयों प्रोडक्शन होता है। प्रोडक्शन का मतलब कि हमने एक इंस्ट्रूमेंट उठाया जो हमारे दिमाग में मान लो बज रहा है पहले से कि कुछ ये अच्छा लगेगा, ये इस गाने को इस इंस्ट्रूमेंट पे ऐसे मेलोडी मेरे को बनानी है, तो वो तुमने बना ली, ठीक है। उस पर तुमने ड्रम व्रम बना लिए, उस पर तुम्हें जो ड्रम के साथ में जो तुम्हें स्नेयर, किक, परकशन, बीच में जो एफेक्ट्स डालने हैं, एफेक्ट्स का मतलब वो है डिले रिवर्ब की बात नहीं कर रहा मैं, जो अलग अलग परकशन टाइप के होते हैं, जैसे बीच में, अ, ओपन हेड डाल दी या फिर कुछ अलग टाइप का साउंड डाल दिया, बीच में ट्रांजिशन डाल दिए, ये सारा कार्यक्रम करोगे तो इसको बोलते हैं प्रोडक्शन। और इस प्रोडक्शन को करते टाइम पे भाई तुम्हें मिक्सिंग का ध्यान नहीं देना है, mastering का ध्यान नहीं देना, कोई चीज़ का ध्यान नहीं देना, तुम्हें सिर्फ फोकस करना है मेन आइडिया पे। कोड जो तुम्हारा आइडिया चल रहा है दिमाग में कि मुझे ऐसा गाना बनाना है, तो उस आइडिया को ही दिमाग में रख के तुम्हें ये प्रोडक्शन वाला काम पूरा करना पड़ेगा। अब इसमें क्या होता है भाई, इसी, इसी स्टेज पे ऐसी गलतियां लोग कर देते हैं कि उनका फिर गाना प्रोफेशनल साउंड नहीं करता, और फिर वो दोष देते हैं कि हमको mastering नहीं आती इसलिए हमारा प्रोफेशनल साउंड नहीं कर रहा।
भाई अगर तुम्हारा प्रोफेशनल साउंड नहीं कर रहा तो प्रॉब्लम यहीं प्रोडक्शन स्टेज पे ही है, इसको यहीं पे सुधारोगे ना तो आगे कोई प्रॉब्लम आएगी नहीं। अब प्रॉब्लम क्या होती है? प्रॉब्लम होती है भाई, जो सबसे कॉमन प्रॉब्लम बता रहा हूँ मैं, वो होती है कि घटिया सैंपल काम में लेते हैं लोग, घटिया जो ऑडियो है काम में लेते हैं अपने गाने को बनाने में। अब घटिया ऑडियो का क्या मतलब है, देखो वो समझना। घटिया ऑडियो का मतलब ये नहीं बोल रहा मैं कि तुम कोई फ्री की सैंपल काम में ले रहे हो या फिर फ्री के कोई ऑडियो काम में ले रहे हो तो वो घटिया होती है, नहीं। फ्री पैसे वाले में इससे कोई लेना देना है नहीं अच्छे कार घटिया का। घटिया भी दो टाइप की होती है। पहली घटिया तो वो होती है जो कि ऑडियो ही खराब है, जैसे तुम कोई किक का सैंपल काम में ले रहे हो, स्नेयर का सैंपल काम में ले रहे हो, हाई हेट का सैंपल काम में ले रहे हो, ठीक है। अभी वो सैंपल ही तुम्हारा घटिया साउंड करने वाला है। जैसे FL Studio के भी हम देखेंगे, अगर जो FL Studio में स्टॉक प्लगइन स्टॉक सैंपल दिए उनमें कई सैंपल बहुत घटिया है, तो भाई उनको काम में लेके बनाओगे तो वो अच्छे साउंड नहीं करेंगे, उनको अच्छा साउंड कराना बहुत मुश्किल है। और दूसरे टाइप का घटिया क्या होता है, ये तो पहले टाइप का घटिया हो गया कि जो सैंपल ही ख़राब है। दूसरे टाइप का घटिया मेरे भाइयों वो होगा कि तुम कॉन्टेक्स्ट से हटके कुछ काम में ले रहे हो जो उस कॉन्टेक्स्ट में फिट ही नहीं हो रहा। अब वो चाहे सैंपल अच्छा हो सकता है लेकिन वो उस कॉन्टेक्स्ट के लायक नहीं है। अब क्या होता है इसका मतलब मैं समझाता हूँ। जैसे मान लो तुमको बनाना ईडीएम टाइप का सॉन्ग, ईडीएम जो होते हैं आजकल हाउस म्यूजिक बनती है, इलेक्ट्रॉनिक डांस म्यूजिक ईडीएम बोलते हैं उसको, तो वो बनाना है तुम्हें, लेकिन उसमें क्या होता है किक बहुत पंची होता है, स्नेयर बहुत पंची होता है, टुक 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 इस टाइप का मस्त एकदम साउंड उसमें हाई पावर साउंड काम में लिए जाते हैं। अब तुम भाई उस ईडीएम में या तो हिप हॉप के किक काम में ले रहे हो या फिर ओल्ड स्कूल के किक काम में ले रहे हो और उससे तुम बनाना चाह रहे हो ईडीएम, तो भाई वो तो होने से रहा। यानी वो कंटेक्स्ट में जो चीज़ चाहिए वो तुम काम में ले रहे हो, दूसरी चीज़ काम में ले रहे हो जो दूसरे टाइप के गानों में काम आती है। तो ये दो कॉमन प्रॉब्लम लोग करते हैं। अब भाई mastering mastering का करते रहोगे ना तो तुम मेरे को एक बात बताओ, सिंपल सी बात पूछता हूँ मैं, तुम मान लो पनीर की सब्जी बना रहे हो, है ना। अब पनीर की सब्जी तुम्हें चाहिए अच्छी कि भाई बहुत मस्त टेस्ट आए, टेस्ट तुम्हें अच्छा चाहिए, लेकिन उसमें जो पनीर डाल रहे हो वो तुम डाल रहे हो दस दिन पुराना। उसमें जो पालक, मान लो पालक पनीर बना रहे हो या फिर मटर पनीर बना रहे हो, जो भी बना रहे हो, पालक पनीर बना रहे हो, तो पालक डाल रहे हो वो सड़ा हुआ पालक, मसाले तुम्हारे पुराने बदबू मार रहे हैं। अब ये सारी चीज़ें तुम काम में लेकर अगर पनीर की सब्जी बनाओगे मेरे भाई, तो चाहे तुम कितने भी बढ़िया कलाकार हो सब्जी बनाने के, तुम अच्छी सब्जी बना ही नहीं सकते, क्योंकि तो जो तुमने चीज़ें डाली वही घटिया थी, स्टार्ट ही घटिया से हुई तो एंड भी घटिया पे ही होगा भाई, कितना भी दिमाग लगा लो, कितनी माथाफोड़ी कर लो। अब मुझे बताओ कि वो घटिया पनीर, घटिया पालक, घटिया मसालों के साथ सब्जी बनाने का कोई तो तुक भी है क्या, कोई मतलब कोई उसका कोई वो भी है क्या, कारण भी है क्या कि तुम इतना टाइम उस पर इन्वेस्ट करने वाले हो, इतना दिमाग लगाने वाले हो, और वो किस चीज़ पे जो स्टार्ट ही घटिया हुई है। तो भाई अपना वो टाइम बचाओ और स्टार्ट की टाइम पे टाइम दो सबसे ज़्यादा सैंपल सिलेक्शन पे और अपनी मेलोडीज़ बनाने पे, मेलोडी कोड उनको कैसे अच्छे से अच्छा स्टार्ट में बना सको। तो 50% रूल का मतलब कि तुम जब प्रोडक्शन स्टेज पे हो, जब तुमने कोई वॉल्यूम वॉल्यूम भी ज़्यादा एडजस्ट नहीं की, तुमने कोई ईक्यू नहीं लगाया, कोई कंप्रेसर नहीं लगाया, कोई इफेक्ट नहीं लगाया, कोई डिले नहीं लगाया, उस टाइम पे तुम्हारा सॉन्ग थोड़ा ऐसे उस फील जैसा साउंड करे जैसा तुम बनाना चाहते हो, यानी 50% प्रोफेशनल साउंड वहीं से आना शुरू हो जाए तो इसका मतलब है भाई तुम सही रास्ते पे चल रहे हो, यानी आगे जाके तुम्हारा सिस्टम भी सही होगा। उसके बाद उसके बाद 70-80% तक प्रोफेशनल यानी कि कंप्लीट साउंड करना चाहिए। जब तुम उन फेडर जो होते हैं ना हमारे वॉल्यूम के बिना कोई इफेक्ट लगाए, सिर्फ उन फेडर से मिक्सिंग करो, उससे ही तुम्हें साउंड अच्छा आ जाना चाहिए। और अगर नहीं आ रहा है भाई और तुम देखते हो कि मैं EQ, compression, delay, reverb लगा लूँगा, mastering में कोई जादू हो जाएगा, तो भाई फिर तो वहम में हो, तो वो टाइम फिर ख़राब मत करना। अगर तुमको प्रोडक्शन की स्टेज पे 50% तक का साउंड नहीं आता, मतलब तुम्हें ऐसा लगने लग जाएगा हाँ भाई अच्छा लग रहा है गाना, उसके बाद में जब तुम थोड़े वॉल्यूम सेट कर लो उनकी अलग अलग इंस्ट्रूमेंट की, किक की, बेस की, तुम्हारे गिटार की, तुम्हारे कॉर्ड्स की, मेलोडी की, उसके बाद तुम्हें 70% तक अगर अच्छा लगने लग जाए कि हाँ भाई साउंड लगभग लगभग बन गया, थोड़ा फिनिशिंग टच बाकी है बस, तो भाई इसका मतलब तुम सही ट्रैक पे हो। और अगर ये नहीं लगता तो भाई तुम्हारी ट्रैक स्टार्टिंग से गलत है, उस पर फिर तुम चाहे कितनी टाइम लगाओगे उसको प्रोफेशनल साउंड नहीं करा पाओगे, उसको प्रोफेशनल साउंड बिल्कुल नहीं करा पाओगे और टाइम ख़राब करोगे उस पर अपना। तो उससे अच्छा है कि फर्स्ट स्टेज यानी प्रोडक्शन स्टेज पे अपना टाइम लगाओ, mastering के चक्कर में तो बिल्कुल मत रहना। mastering को तो तुम ऐसे मान लो लास्ट में सिर्फ वॉल्यूम बढ़ाना है, थोड़ा बहुत एडजस्टमेंट होता है, बहुत माइनर एडजस्टमेंट होता है mastering में, वॉल्यूम बढ़ाना है उसको मान सकते हो लास्ट में। mastering से पहले ही तुम्हारा गाना एकदम प्रोफेशनल साउंड करना चाहिए। mastering तब लास्ट में आती है, बस वॉल्यूम को, जो लाउडनेस को उस लेवल तक ले जाने की, जो कि नॉर्मल सभी गानों में लाउडनेस आती है उस लेवल तक ले जाने की। अगर mastering से पहले तुम्हारा गाना एकदम ख़राब साउंड कर रहा है तो भाई फिर भूल जाओ कि कोई भी उस चीज़ को mastering से सही कर सकता है, नहीं कर सकते भाई। ये mastering का मुझे भी बहुत था, मैं क्यों बता रहा हूँ ये चीज़ पे क्यों बात कर रहा हूँ, क्योंकि कमेंट आते एक तो इतने, और मैंने भी जब स्टार्ट किया था, स्टार्ट किया तो मेरे से भी बहुत घटिया चीज़ें बनती थी भाई। स्टार्ट में सबसे घटिया बनती है, इसमें कोई दुखी होने की ज़रूरत भी नहीं है कि भाई मुझे नहीं समझ में आता कि भाई कौन सा सैंपल काम में लूँ यार, ये मतलब ईडीएम में कौन सा होता है, इसमें कौन सा होता है, उसमें कौन, भाई नहीं समझ में आता मेरे को, और भाई कहाँ से डाउनलोड करूँ। और डाउनलोड का तो मैंने बता रखा है भाई, फ्री में भी साइमेटिक केयर इन चीज़ों के बहुत सारे सैंपल ऐसे हैं जो फ्री में मिलते हैं और बहुत अच्छे सैंपल है, काम में ले सकते हो उनको, लेकिन पता होना चाहिए किसको कहाँ काम में लेना है। अब उसका पता कैसे चलेगा, तो उसमें दुखी मत होना तुम कि भाई मुझे नहीं पता चल रहा है यार, मेरे से तो नहीं हो पाएगा। भाई मुझे भी नहीं चलता था, लेकिन जब मैंने बहुत सारे गाने सुने, जिस टाइप के गाने मैं बनाना चाहता हूँ उस टाइप के मुझे सुनने पड़ेंगे भाई। तुम हिप हॉप बनाना चाहते हो तो तुम हिप हॉप गाने सुनो, इसी पे लिमिट मत रहो कि भारत में क्या बन रहा है भाई, विदेशों में भी गाने बनते हैं बहुत, वहीं से निकल के आया ये हिप हॉप। हम भारत वालों ने नहीं बनाया हिप हॉप, ये विदेशों से निकल के आया। ड्रिल हमने नहीं बनाया, विदेशों से निकल के आया। ईडीएम हमने नहीं बनाया, विदेशों से निकल के आया है। हमारा तो क्लासिकल संगीत है जो वीणा पे उन पे बजता है वो है, और बाकी सारे उधर से निकल के आए हैं। तो भाई उनके भी गाने सुन लो, बस लिरिक्स तो समझ में नहीं आती ना, बाकी म्यूजिक तो सब समझ में आता है ना, तो उनको पता चलेगा कि कैसे इसकी रिदम चल रही है, कैसा ये किक काम में ले रहा है, कैसा ये स्नेयर काम में ले रहा है, कितना ये लाउड है, वोकल कितने लाउड है, क्या क्या हिसाब हो रहा है इसमें। जितना ज़्यादा सुनोगे ना उतनी ज़्यादा आदत पड़ जाएगी फिर गानों को, समझना नहीं पड़ेगा, थोड़ा थोड़ा समझो तो ठीक है, सुनोगे उससे ही पड़ जाएगी भाई आदत कि ये चीज़ ऐसे काम में लेनी चाहिए, ये किक यहाँ पे काम में लेना चाहिए, बेस यहाँ पे काम में लेनी चाहिए, ये ऐसे ऐसे हाई एट का पैटर्न होता है, ऐसे बीच बीच में इंस्ट्रूमेंट बंद होकर चालू हो रहे हैं। तो भाई वो चीज़ों का तुम्हें दिमाग में तभी पड़ेगा। अब देखो यूट्यूब पे भी एक सिस्टम चलता है, बहुत सारे लोग बताते हैं अल्टीमेट वोकल मिक्सिंग ट्रिक। बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम जो आती है लोगों के वो वोकल में आती है भाई, वोकल में अल्टीमेट वोकल मिक्सिंग ट्रिक, भाई एक ट्रिक से वोकल मिक्स कर दो, वोकल मिक्स करो 2 मिनट में, 4 मिनट में, 5 मिनट में। उसमें वो एक झूठ बोलते हैं बहुत बड़ा, और वो क्या झूठ बोलते हैं भाई कि वो जो वोकल मिक्स करके दिखाते हैं वो रिकॉर्ड ही बहुत अच्छे किए हुए रहते हैं भाई पहले से ही। तो वो आदमी क्या करेगा, वो एकदम मस्त रिकॉर्ड किए हुए वोकल है, उनको लाएगा, ठीक है, ला के थोड़ा सा कंप्रेशन करेगा, थोड़ा सा इक्यू करेगा, और उसने इधर डिले विले रिवर्ब विवर्ब लगाया और उसका वोकल एकदम मस्त साउंड करने लगा। तुम बोलोगे भाई ये तो बढ़िया कलाकार है यार, मतलब पाँच मिनट में इसने दो चार चीज़ इधर उधर की, इसका वोकल तो एकदम टकाटक साउंड कर रहा है, मेरा वोकल कभी साउंड अच्छा नहीं करता। तो भाई तुम्हारा वोकल अच्छा साउंड नहीं करता क्योंकि उसके पीछे दो कारण है। सबसे मेन कारण है रिकॉर्डिंग ही खराब करते हो तुम। अब उसमें कारण क्या हो सकता है, या तो होता है माइक्रोफोन तुम्हारा थोड़ा लो क्वालिटी हो, जब एकदम लो क्वालिटी, मतलब पाँच छः हज़ार रुपये के लगभग के माइक्रोफोन ठीक ठाक क्वालिटी निकाल देते हैं, तुम उससे भी कम एकदम क्वालिटी ले रहे हो, एकदम कम रेंज का, जैसे हज़ार पंद्रह सौ वाला बी एम एट हंड्रेड टाइप का में ले रहे हो, तो हो सकता है उसमें वो भी उनमें भी अगर धीरे गाओगे ना, धीरे गाओगे तो वो ठीक रिकॉर्ड करते हैं। जोर से जब हम चिल्ला के गाते हैं तब वो हैंडल नहीं कर पाते माइक्रोफोन, तो भाई तुम्हारी रिकॉर्डिंग खराब है। दूसरा, माइक्रोफोन बहुत गजब है भाई तुम्हारा, दस पंद्रह हज़ार का माइक्रोफोन है, लेकिन जहाँ पे रिकॉर्ड कर रहे हो वो जगह खराब है, तो फिर वो रिकॉर्डिंग उतनी अच्छी हो रही नहीं। और अच्छी रिकॉर्डिंग अगर नहीं होगी तो अच्छी मिक्सिंग तो भूल जाओ भाई, अच्छी मिक्सिंग तो भूल जाओ। वोकल मिक्सिंग बहुत आसान है, तुमको पता है जितने भी प्रोफेशनल वोकल मिक्सर करते हैं ना, मतलब जो प्रोफेशनल गाने बनते हैं ना, उनकी वोकल मिक्सिंग बहुत आसान है, क्योंकि उनकी रिकॉर्डिंग बहुत बढ़िया होती है भाई। नब्बे परसेंट तो मिक्सिंग उनकी रिकॉर्डिंग में ही हो जाती है वोकल की, उनको और कुछ करना ही नहीं पड़ता, थोड़ा बहुत इधर उधर किया चलो हो गया मिक्स। और अपने लगे रहते हैं भाई इधर से ईक्यू का ये नोच निकालने के, उधर नोच निकालने के, इधर से नीचे कर रहे हैं, बढ़ा रहे हैं, कंप्रेशन पे कंप्रेशन ठोके जा रहे हैं, रिवर्ब पे रिवर्ब ठोके जा रहे हैं, डिले ठोके जा रहे हैं, फिर भी नहीं ढंग का साउंड आ रहा। क्यों भाई? उसके पीछे कारण रिकॉर्डिंग का है। तो तुम जिस कमरे में रिकॉर्ड कर रहे हो, अगर उसमें अच्छा रिकॉर्ड नहीं होता तो दूसरे कमरे में करके देखो, उसी कमरे में अलग अलग जगह करके देखो। कई बार ऐसा भी होता है जैसे तुम दीवार के पास रिकॉर्ड करोगे ना तो बेस वोकल में बहुत ज़्यादा आएगा और हाई एंड का जो क्लियरिटी वो नहीं आएगी, माइक्रोफोन कोई सा भी हो चाहे, क्योंकि दीवार के पास में, कोने के पास में बेस का बिल्डअप होता है, ऐसे आवाज़ रिकॉर्ड होगी, उसको कितना ही क्यों कर लो भाई, नहीं ठीक कर सकते उसको। और तुम अगर गाते हो, रैप करते हो तब तो कोई दिक्कत नहीं, गाते हो तो तुमको मेरे में मेरी प्रॉब्लम बताई थी कि मेरे गले में मैं रियाज नहीं करता, तो मैं जब गाता हूँ तो कई फ्रीक्वेंसी अनवांटेड निकलती है गले से भाई, तो उसका कितना ही क्यों कर लो भाई, नहीं कर सकते ना उसका इलाज। उसके लिए तुम्हें रियाज करना पड़ेगा, गले को सेट करना पड़ेगा, तो करना पड़ेगा भाई। अगर कोई ढंग से गा रहा है ना, कोई प्रोफेशनल सिंगर है, सेम माइक्रोफोन में प्रोफेशनल सिंगर को गवाओ और सेम माइक्रोफोन में एक अनट्रेंड सिंगर को गवाओ, फिर दोनों की मिक्सिंग करो। प्रोफेशनल वाले की मिक्सिंग करने में कोई जोर ही नहीं आएगा, क्योंकि वो सुर में गा रहा है, एकदम जगह पे गा रहा है, उसके कोई अनवांटेड फ्रीक्वेंसी नहीं है, उसने बहुत ट्रेन किया है गले को भाई, गले पे उसने काम किया है। अब अपन भाई काम नहीं करेंगे कुछ भी, अपने को मिक्सिंग में सब कुछ चाहिए तो नहीं होता भाई। फिक्स इन द मिक्स, ये जो दिमाग में अगर चीज़ है ना भाई, तो ये इससे, इससे फालतू कोई चीज़ नहीं है। तो रिकॉर्डिंग ही सही करो भाई, सैंपल ही सही लो भाई। फर्स्ट स्टेज में तुम्हारा भाई पचास साठ सत्तर परसेंट तक प्रोफेशनल मिक्स ऑलरेडी साउंड करना चाहिए। उसके बाद आती है मिक्सिंग। मिक्सिंग mastering तो भूल जाओ, उसको दिमाग से निकाल दो। mastering में कुछ सही होता है, कुछ सही नहीं होता mastering में। mastering तो बस थोड़ा सा एडजस्टमेंट है और वॉल्यूम बढ़ाना और कुछ नहीं भाई। तो ये बात को भाई दिमाग में डाल लो, जितनी जल्दी डालोगे उतने खुश रहोगे, नहीं डालोगे तो वो घटिया चीज़ पे लगे रहोगे, लगे रहो, वो बूस बासी पनीर, क्या बोलते हैं, एकदम दस दिन पुराना पनीर और, और सड़ा हुआ पालक और बदबू मारते मसालों से लगे रहोगे, सब्जी सही बनाने के नहीं बनेगी, वो बन ही नहीं सकती है वो। तो भाई ये mastering सब चीज़ों का इलाज है, ये दिमाग से भाई निकाल दो एकदम, जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी निकाल दो। और मिक्सिंग पे, मिक्सिंग पे भी क्या, अपने प्रोडक्शन पे ध्यान दो सबसे पहले।
कि सैंपल सही लो, रिकॉर्डिंग अगर वोकल कर रहे हो तो वोकल रिकॉर्डिंग सही होनी चाहिए। सबसे बढ़िया इलाज बताता हूँ मैं वोकल रिकॉर्डिंग का। अगर तुम्हारे घर पे अलमारी है ना भाई, और वो कपड़ों से भरी हुई है, मतलब वो टांगते हैं ना अपन कपड़े जैसे वो लटकाते हैं, खूब कपड़े लटके हुए उसमें, तो उन लटके हुए कपड़ों के बीच में अपना माइक्रोफोन रख के और फिर उस अलमारी में मुंह देख के अपना रिकॉर्ड करो भाई, एक नंबर की रिकॉर्डिंग होती है वहाँ पे। और अपने घर, कमरे में भी करो तो अलग अलग जगह करके देखो। कमरे में कभी भी दीवार के पास रिकॉर्डिंग मत करना वोकल की, सबसे घटिया जगह होती है वो, क्योंकि बहुत सारे फ्रिक्वेंसी का बिल्डअप होता है। तुम्हारे पास अकाउस्टिक्स ट्रीटमेंट के पैसे नहीं है तो भाई अगर गाड़ी है तुम्हारे पास में, कार है, तो वो सबसे बढ़िया चीज़ है भाई। कार, कार के सीट के बांध के माइक्रोफोन को कार में बैठ के करो रिकॉर्डिंग। कार का अकाउस्टिक जो बहुत अच्छा होता है भाई, उसमें जगह जगह प्लास्टिक और वो सीटों में फोम और वो लगा हुआ रहता है, तो भाई उसमें बहुत बढ़िया साउंड आएगा। कार में करके देखना, कार है तो, और नहीं है तो कमरे में पर्दे टांग लो। पर्दे भी नहीं है भाई तो जब रिकॉर्डिंग कर रहे हो तो अपने ऊपर एक कोई कंबल वम्बल कुछ डाल लो जो सर्दी में ओढ़ते अपन, रजाई में घुस के कर लो। ऐसे भाई ये तरीके करने पड़ेंगे जुगाड़। अब तुम सबके पास नहीं होते भाई, बोलने वाले बोल देते हैं ये देखो ऐसे अकाउस्टिक ट्रीटमेंट होता है वैसे होता है। भाई पैसा किसके पास है? पैसा होता तो हम प्रोफेशनल स्टूडियो में खोल के बैठ जाते ना, वहाँ पे जाके कर लेते। पैसा ही तो नहीं है ना। मेन चीज़ यही है मेरा इस चैनल पे सब कुछ बताना है कि जिसके पास नहीं है वो भी कर सके। तो भाई कंबल वम्बल तुम्हारे पास खूब सारे जो टांग लो चारों तरफ, अपने कमरे को भर दो भाई, दीवार एक भी खाली नहीं दिखनी चाहिए, एक एक दीवार पे चार चार पाँच पाँच कंबलें टंगी होनी चाहिए। कंबलें नहीं है तो एक कंबल पकड़ो, माइक्रोफोन के ऊपर डालो, रिकॉर्डिंग कर लो। गाड़ी है तो गाड़ी में जाके कर लो, कार है तुम्हारे पास में तो, और नहीं है तो रजाई में घुस के कर लो भाई, किधर भी करो, पर उसका जो है, और कपड़ों की अलमारी में कर लो। लेकिन वोकल रिकॉर्डिंग अच्छी होगी तभी वोकल मिक्सिंग अच्छी होगी मेरे प्यारों, नहीं तो कुछ भी नहीं हो सकता, बिल्कुल नहीं हो सकता। अब उसमें तुमको समझना पड़ेगा कि तुम्हारी वोकल रिकॉर्डिंग अच्छी कहाँ पे आ रही कहाँ पे नहीं आ रही। और एक डिस्टोर्शन आ जाता है बहुत ज़्यादा। कई लोग क्या करते हैं, बीट में भाई आवाज़ नहीं सुनती, फुल खोल देंगे ऑडियो इंटरफेस को भाई, वो फिर वो स्थिति होगी तुम्हारे वोकल की। जो तुम्हारी पीक लेवल है ना वोकल का पीक लेवल, वो माइनस बारह या माइनस ग्यारह डीबी तक होना चाहिए। पीक यानी जब से जब सबसे जोर से बोल रहे हो वो वाली लेवल। और उसके लिए तुम्हारा ऑडियो इंटरफेस ठीक होना चाहिए, क्योंकि फिर अगर ऑडियो इंटरफेस ठीक नहीं होगा, इतना नीचे रिकॉर्ड करोगे तो फिर नॉइज आएगा जब उसको बढ़ाओगे। तो अगर ऑडियो इंटरफेस ठीक नहीं है तो तुम्हारा माइनस सात या माइनस छः तक जा सकते हो तुम, वो पीक है पीक, उससे ऊपर तो बिल्कुल नहीं जाना चाहिए। तो भाई ये ये चीज़ों को ध्यान रखो और फिर देखो तुम, कोई mastering वास्टरिंग की कोई दरकार नहीं पड़ेगी भाई। ये सब हवा में उड़ाई हुई बातें, mastering से सबको घंटा कुछ नहीं होता। mastering से तुम्हारी मिक्सिंग ठीक नहीं, mastering घंटा कुछ नहीं कर सकती। हाँ, कई चीज़ कई लोगों को बुरी लग सकती है बात, पर भाई मैं सच बोलता हूँ, क्योंकि तुम तुम देखो mastering वाले को मतलब होता है कहीं कि भाई उन्होंने बहुत मन से गाना बनाया, अभी वो देखेंगे यार ये तो अच्छा साउंड नहीं कर रहा, तो mastering वाले को दे देंगे पाँच दस हज़ार रुपये, और फिर भी कुछ नहीं होगा भाई, क्योंकि वो मिक्सिंग अच्छी नहीं है। तो इसलिए उस पर ध्यान दो भाई, प्रोडक्शन स्टेज पे ध्यान दो। जब तुम अपने ड्रम व्रम पैटर्न बना रहे हो, सैंपल सेलेक्ट कर रहे हो, मेलोडी बना रहे हो, कोड बना रहे हो, तो वहाँ पे एकदम पूरा अपना टाइम लगाओ। वो होती है फाउंडेशन गाने की। फाउंडेशन के बाद में सब कुछ मिक्सिंग विक्सिंग सब बाद में है। वहाँ पे फील नहीं आ रहा ना अगर, तो आगे भी नहीं आ पाएगा भाई, आगे भी बिल्कुल नहीं आ पाएगा। तो भाई लोगों ये था पॉडकास्ट आज mastering के बारे में। और भी आगे अच्छा लगा तुमको अगर इस वीडियो पे अच्छे व्यू व्यू आए तो फिर मैं और भी पॉडकास्ट इस तरीके के बनाऊंगा जिसमें बैठ के मैं बात करूंगा सिर्फ, क्योंकि बात करना ही बहुत ज़रूरी है। दिखाता रहूँगा मैं ये से बनता है ऐसे बनता है, तो तुम समझ नहीं पाओगे कई चीज़ों को कि कैसे पीछे पीछे कैसे सिस्टम चलते हैं लोगों के, और कैसे तुमको अच्छे प्रोफेशनल वोकल रिकॉर्ड किए मैं उसको मिक्सिंग करके दिखा दिया, तो कोई वो ट्रिक नहीं है उसमें, वो रिकॉर्डिंग ही अच्छी थी, है ना। तो ये बातों को ध्यान रखो। तो वालों जैसा मैं कहता हूँ, बीट बनाते रहो और मज़े करते रहो। जय श्री राम।